नमस्कार दोस्तों, live janadesh में आपका स्वागत है। मैं devendra चौहान बागपत से इस वक्त की आपको बड़ी खबर आपके बीच लेकर आया हूं। आपको दिखाना चाह रहा हूं लोगों की जो लापरवाही है वो देखने को साफ तौर पर मिल रही है। तस्वीरों में सबसे पहले दिखाना चाहूँगा, ये देखिए इस बाइक, इस बुग्गी में बाइक ले जाकर और इन लोगों को बैठाकर ये यमुना नदी को क्रॉस करा जा रहा है। यानी साफ तौर पर कई बड़े को हादसे जनपद में हो चुके हैं, लेकिन उसके बावजूद भी लोग लापरवाही करते साफ तौर पर दिख रहे हैं। हालांकि जो जल स्तर है वो कम नज़र आ रहा है, लेकिन कहाँ गड्ढा है, कहाँ जल स्तर ज़्यादा हो, उस चीज़ का नहीं पता लगता अचानक से, और एक बड़े घटना के रूप में, एक बड़े हादसे के रूप में ये चीज़ तब्दील हो जाती है। जनपद में कई बड़े मामले हो चुके हैं, कई बड़े हादसे हो चुके हैं, उसके बावजूद भी लोग लापरवाही करते साफ तौर पर दिख रहे हैं। और तमाम देखे उधर उस ब, जो ब, बैल बुग्गी है उसमें बाइक लाई जा रही है और यहाँ से ये हम बागपत में यूपी में हैं और सामने हमारे हरियाणा सोनीपत ज़िला पड़ता है यमुना नदी के पार। तो हरियाणा और यहाँ यूपी का आवागमन यमुना नदी के पानी के रास्ते हो रहा है, लेकिन कहीं ना कहीं प्रशासन की एक बड़ी चूक है, क्योंकि यहाँ घाट भी नहीं है किसी तरीके का और कब बड़ा हादसा हो जाए इसकी कोई कह नहीं सकता। और कई बड़े हादसे हो चुके हैं जनपद में। नाव हादसा हुआ था, उसमें उन्नीस लोगों की जान गई थी। एक पुराना कस्बे में भी ऐसी हादसा देखने को मिला था, एक ट्रैक्टर पलट गया था, एक बुग्गी पलट गई थी भरे यमुना नदी के बीच। <coughs> तो साफ तौर पर आप देख सकते हैं किस तरीके से यहाँ लोग लापरवाही करते हुए दिख रहे हैं और कहीं ना कहीं एक बड़ी लापरवाही है, बड़ी चूक है और प्रशासन की आंखों के तले साफ तौर पर ये हो रहा है। कुछ लोगों का कहना है कि पुलिस वाले फैंटम वाले आते हैं और सौ पचास रुपये लेकर चले जाते हैं और किसी को कुछ कहते नहीं। यानी एक बड़ी चूक और बड़ी लापरवाही देखने को मिल रही है। जिस तरीके से लोग तो लापरवाही कर रहे हैं और सीधा प्रशासन आँख मूंदे बैठा है। एक बड़ी घटना को साफ तौर पर इंतज़ार कर रहा है प्रशासन, लेकिन ऐसे लोगों पर जो जिस तरीके से ये कर रहे हैं, हम एक तस्वीरों के माध्यम से लाइव मौके पर खड़े होकर आपको दिखा रहे हैं, बता रहे हैं और देखते हैं कि किस तरीके से जो ये पूरा प्रकरण है, पूरा प्रकरण है उस पर प्रशासन एक्शन लेता है। क्योंकि जिस तरीके से यहाँ यमुना नदी में ये लोग हैं जो साफ तौर पर बुग्गियों के माध्यम से, देखो हरियाणा से ये लोग आ रहे हैं, बुग्गियों पर बाइक लेकर आ रहे हैं और साफ तौर पर बुग्गियों का यहाँ, बुग्गियों के माध्यम से यहाँ लोग आवागमन कर रहे हैं। हालांकि इसमें बताया गया कि ज़्यादातर किसान लोग हैं जो यूपी से हरियाणा जा रहे हैं, लेकिन ये कौन लोग हैं जो लगातार जो बाइक से, जो कि बाइक रोड के माध्यम से आ सकती है। यहाँ से चार पाँच किलोमीटर की दूरी पर गोरीपुर मोड़ है, गोरीपुर पुल है, जिसके माध्यम से बागपत से हरियाणा जाया जाता है। लेकिन ये लोग वो हैं, देखो कितना पानी है, ये पूरे टायर अगर देखें तो बैल बुग्गी के डूब चुके हैं और इस तरीके से ये लोग लापरवाही करते हुए साफ तौर पर दिख रहे हैं और एक बड़ी लापरवाही कह सकते हैं, बड़ी चूक कह सकते हैं। और इन लोगों को अपनी जान से भी कहीं ना कहीं जिस तरीके से हरकत कर रहे हैं, अपनी जान से भी प्यार नहीं है। लेकिन प्रशासन को इस मामले को संज्ञान लेना चाहिए और इन पर बड़ी कार्रवाई करनी चाहिए। कैमरा सहयोगी तहसीम के साथ devendra चौहान, live janadesh, बागपत।